नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका DAILY NIFTY ANALYSIS पर। मेरा नाम है चिराग और पिछले वीडियो में भी हमने BANK Nifty का ये जो डेली चार्ट है वो देखा था। इस रेंज में से हम डिक्लाइन एक्सपेक्ट कर रहे थे और ये मिनिमम टारगेट था। BANK Nifty इसके नीचे भी आगे आने वाले टाइम में जा सकता है। अब तक जो ये डिक्लाइन है ऑलमोस्ट टारगेट के पास आ चुका है, राइट। जो नीचे की ट्रेंड लाइन के पास हम एक्सपेक्ट कर रहे थे, अभी तक जो है BANK Nifty में जिस रेंज में से हमने बोला था वहाँ से 2000 पॉइंट का डिक्लाइन जो है ऑलरेडी हो चुका है, राइट। तो यहाँ पे बहुत ही बढ़िया तरीके से हमने ये जो टॉप की रेंज थी वो आइडेंटिफाई की थी और उसी रेंज में करीबन 2000 पॉइंट का डिक्लाइन BANK Nifty में ऑलरेडी देखने को मिल चुका है। अब क्या हो सकता है वो आज के वीडियो में समझने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे अगर हम देखें इस डिक्लाइन को, पिछले वीडियो में हमने समझा था कि इसमें वन टू थ्री और फोर के लिए रेजिस्टेंस रेंज निकाली थी 23 टू 38 परसेंट और उसी रेंज में आज गैप अप होके ओपन हुआ था और हमने telegram चैनल पे शेयर किया था कि अब यहाँ से वेव फाइव का डिक्लाइन जो है फिर से इसके नीचे जा सकता है और इवेंचुअली वही हमें देखने को मिला। यहाँ से हमें फाइव का डिक्लाइन भी देखने को ऑलरेडी मिल चुका है। यहाँ पे अगर हम देखें तो एग्जैक्टली यहाँ पे जब हाई के पास था तभी हमने telegram चैनल पे शेयर किया था कि अब यहाँ से एक डिक्लाइन की पॉसिबिलिटी बन रही है। हालांकि यहाँ पे वॉलेटिलिटी थी, लेकिन ये जो है लो के नीचे हमें वेव फाइव का डिक्लाइन जैसा हम एक्सपेक्ट कर रहे थे वैसे ही देखने को मिल चुका है। वेव फाइव का अगर हम प्रोजेक्शन निकालें तो 38 टू 61 परसेंट की रेंज में ये ऑलरेडी आ चुका है। अब हमारा काम क्या बनता है, ये जो वेव फाइव जो है वो उसकी नॉर्मल रेंज तो अचीव कर चुका है। अब हमें देखना इसके इंटरनल स्ट्रक्चर में ये है कि क्या ये वेव फाइव के अंदर जो है इम्पल्स कंप्लीट हो चुका है या अभी भी थोड़ा डिक्लाइन हो सकता है, राइट। तो जो लोग भी सीख रहे हैं उनको मैं होमवर्क की तरह दे दे रहा हूँ ये कि आप वेव फाइव का काउंटिंग अपने हिसाब से कीजिए और क्या यहाँ पे लो बन चुका है या अभी भी ये इसके नीचे जा सकता है। अगर जा सकता है तो कितना जा सकता है, रेंज फाइंड आउट कीजिए। और ये फाइव वेव इम्पल्स कंप्लीट होने के बाद अब क्या आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो भी आपके लिए होमवर्क है, राइट। अब ये इम्पल्स जो है ओवरऑल तो हमने देखा ही है कि डेली चार्ट में हम क्या देख रहे हैं, तो ये इम्पल्स के बाद अब हम इस रेंज में बाउंस एक्सपेक्ट करेंगे तो कितना एक्सपेक्ट करेंगे, क्या क्या आपकी थॉट्स है वो सोचिए, राइट। बाकी मैं telegram चैनल पे जो भी होगा वो शेयर करूंगा, कंपेयर कीजिए आप कि आप क्या सोच रहे हैं और मैं किस तरीके से सोच रहा हूँ, राइट। अभी यहाँ पे अगर आप देखें तो ये Nifty का टू ओवर चार्ट है जहाँ पे हमने एंडिंग डायगोनल जो है वो आइडेंटिफाई किया था और इस रेंज में से हम डिक्लाइन एक्सपेक्ट कर रहे थे। और यहाँ पे भी अगर हम देखें तो बहुत ही बढ़िया डिक्लाइन, Nifty में भी 700 पॉइंट का डिक्लाइन ऑलरेडी हो चुका है। जिस रेंज में से हम डिक्लाइन एक्सपेक्ट कर रहे थे उसी रेंज में से 700 पॉइंट का डिक्लाइन ऑलरेडी हो चुका है। अब हमारा फोकस इस डिक्लाइन पर ही होना चाहिए, हमने पिछले वीडियो में भी डिस्कस किया था।
ये पिछले वीडियो में हमने देखा था, इसमें वन टू यहाँ पे ये थ्री और फोर की रेंज निकाली थी twenty three to thirty eight percent, right. आज अगर आप देखें तो एग्जैक्टली 38 परसेंट के आसपास ही इसने एक हाई लगाया, लेकिन वो 15 मिनट का कैंडल इसके ऊपर क्लोज नहीं कर पाया और यहाँ से एक शार्प डिक्लाइन हमें लो के नीचे देखने को मिल चुका, जैसा हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि यहाँ से वेव फाइव का डिक्लाइन अभी भी पेंडिंग है, जो हमें ऑलरेडी आज मिल चुका है, राइट। यहाँ पे एज एग्जैक्टली 38% से ही वो डिक्लाइन हमें देखने को मिला है। तो बहुत ही बढ़िया, अगर आप रूल को फॉलो करते हैं तो बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पे आपको ये डिक्लाइन जो है वो साढ़े तीन सौ पॉइंट से ज़्यादा का डिक्लाइन था, जो बिल्कुल ही आराम से यहाँ पे हमें और बहुत ही जल्दी यहाँ पे निफ्टी ने दिया है। यहाँ पे वॉलेटिलिटी ज़्यादा थी, लेकिन आप कंसीडर कीजिए कि सिर्फ आपने इतना ही पॉइंट कैप्चर किया है, तो ये पॉइंट भी थोड़ी कम है, राइट। अब जैसा हमने BANK Nifty में समझा, आपको फाइंड आउट करना है कि क्या वेव फाइव यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है या और इसके नीचे जा सकता है। ओवरऑल रेंज तो हमने वेव फाइव की निकाल ही ली है, राइट। मतलब अब ज़्यादा डिक्लाइन नहीं है, डिक्लाइन लिमिटेड है, और जब भी वो डिक्लाइन कंप्लीट हो जाएगा तो इस पूरे इम्पल्स का रिट्रेसमेंट अभी जो हमने इस लो से निकाला है, इस रेंज में एक करेक्टिव बाउंस हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, राइट। तो मतलब कि आने वाले टाइम में जो है हो सकता है कि इस बड़ी रेंज में जो है निफ्टी कंसोलिडेट कर सकता है या फिर एक करेक्टिव बाउंस हमें दे सकता है, राइट। तो इस तरीके का प्लानिंग हम आने वाले टाइम में कर सकते हैं। बाकी आपको पिछला वीडियो और उससे पहले का वीडियो अगर हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और अगर आप इंटरेस्टेड है इस, इस थ्योरी को सीखने के लिए तो फिर आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, मेरा नंबर यहाँ पे दिया हुआ है। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।